हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
नमस्कार दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्रोग्राम jyotish gyan में और मैं हूं आपके साथ मोनिका ग्रोवर। दर्शकों, एक सीरीज के माध्यम से हम आपको बता रहे हैं कि आपको अपने लग्न अनुसार क्या उपाय अपनाने चाहिए ताकि आपके जीवन में भी खुशियों का आगमन हो सके। आज इसी श्रृंखला में बारी आती है कुंभ लगन वाले जातकों की। तो कुंभ लगन वाले जातक कॉपी पेन तैयार कर लें, क्या उपाय उन्हें अपनाने चाहिए ये जानकारी आज आपको दी जाएगी। और ये जानकारी देने के लिए स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे साथ हमारे बेहद खास मेहमान, जी हाँ, the famous palmist, astrologer and vastu expert professor Dharmendra Sharma ji. आइए मिलकर उनका स्वागत करते हैं। नमस्कार सर।
नमस्कार
सर, कुंभ लगन वाले जातकों को क्या उपाय अपनाने चाहिए ताकि उनके जीवन के जो कष्ट है वो दूर हो सके, खुशियों का आगमन हो सके, ये आज आपसे जानना चाहते हैं।
जी। देखिएगा, कुंभ लगन खासतौर से एक बहुत बड़ा लगन माना जाता है। बारह लगन होते हैं मेष से लेकर के मीन तक, उसमें सेकंड लास्ट लगन ये होता है कुंभ लगन। और संसार में कुंभ राशि भी बहुत लोगों की होती है, ह्यूज, बहुत ह्यूज राशि है, बहुत बड़ी राशि है। ये लगन अपने आप में बड़ा कर्मठ लगन होता है। <clears throat> इस लगन के जातक भावनाशील होते हैं, लगनशील होते हैं, लेकिन इस लगन में कभी-कभी इस लगन के जातक आलस्य से भी भर जाते हैं। कई बार उनके काम डिले और लेट भी हो जाते हैं। दूसरी बात, इस लगन के स्वामी शनि हैं। शनि की साधना इस लगन के जातक को जरूर करनी चाहिए। आंखों में आंसू इस लगन के जल्द आते हैं, अंधेरों में छुप करके रोने की आदत पड़ जाती है। और इस लगन के जातक अक्सर लंबे होते हैं, कद काठी के डिल्डोल वाले होते हैं, पतले भी हो सकते हैं लेकिन लंबे ज़रूर होंगे। हाँ, कोई छोटे कद के हों तो बात अलग है, लेकिन अमूमन इस लगन के जातक कद काठी के अच्छे पाए जाते हैं। प्रेम प्रसंगों में अक्सर धोखा खाते हैं, पार्टनरशिप में धोखा खाते हैं, नाजुक मिजाज होते हैं, सर्दी गर्मी का प्रकोप भी जल्द दिखा जाते हैं, एलर्जिक समस्याएं भी ऐसे लोगों को हो सकती हैं, दांत और गले की समस्याएं भी कुंभ लगन के साथ कई बार आ जाती हैं। और जीवन में बड़े हट्टी होते हैं, जो ठान लिया वो ठान लिया, प्रेम में दोस्ती में मर मिटने को तैयार हो जाते हैं।
चैन नहीं आती जब तक दिया हुआ वचन, दिया हुआ वादा, दिया हुआ प्रॉमिस पूरा ना कर लें। बहुत सारी चीज़ें कुंभ लगन के साथ होती हैं। आप कैसे हैं कुंभ लगन वाले लोग, आपके जीवन में घटनाएं कैसी घटेंगी, ये मैं आपको किसी स्वतंत्र एपिसोड में बताऊंगा। लेकिन आज का हमारा विशेष तथ्य है कि जिनका संसार में कुंभ लगन है वो लोग क्या करें। हम हर महीने आपकी राशि के उपाय भी बताते हैं। आप YouTube पर हर महीने अपनी राशि के उपाय सुन लिया करें, कुंभ लगन वाले भी, अन्य लगन वाले भी, अन्य राशि वाले भी। आपकी राशि में कब क्या होगा ये तो भगवान ज़्यादा जानते हैं, गॉड जानता है, इसलिए मैं उस चीज़ की तरफ कम जाता हूँ। मैं आपको प्रैक्टिकली बनाना चाहता हूँ ताकि आप प्रैक्टिकली कोई विशेष उपाय करें, जीवन में ईश्वर की कृपा से आप बहुत आगे बढ़ें। अब पुनः अपनी बात पर आता हूँ। जिन दर्शकों का या जिनका भी संसार में कुंभ लगन है वो अपनी जन्म पत्रिका के हिसाब से अकॉर्डिंग योर हॉरोस्कोप आपको क्या विशेष उपाय करना। अब देखो, ये आपको जानना जानना स्वयं पड़ेगा कि आपका लगन क्या है। एक राशि से लेकर के बारह राशि होती हैं। अगर ग्यारह नंबर आपके पहले जन्म पत्रिका के प्रथम खाने में, प्रथम भाव में लिखा है तो आपका कुंभ लगन है। और वैसे तो आजकल सॉफ्टवेयर हैं, लैपटॉप, कंप्यूटर, मोबाइल, सभी में आप अपनी कुंडली बना करके देख सकते हैं, आपको अपना लगन पता लग जाएगा। अब आपने मालूम कर लिया कि आपका कुंभ लगन है, हमें उपाय क्या करना है। कुंभ लगन के हिसाब से हमें तीन भाव को मजबूत बनाना है, तीन ग्रहों के उपाय करने हैं। सबसे पहले लग्नेश के, पंचमेश के और नवम भाव भाग्येश के। जिनका कुंभ लगन है उनका पंचमेश बुध बनता है क्योंकि वहां पर मिथुन राशि आएगी, और उनका भाग्येश शुक्र बनता है क्योंकि वहां पर तुला राशि आएगी। अब जब जब शनिवार आए, तीन चार महीने कुंभ लगन वाले ये उपाय करें। हर शनिवार को पंचमुखी हनुमान जी की साधना करना, हनुमान जी को चोला चढ़ाना, जो लाल रंग हम उनको चढ़ाते हैं पूरी विधि विधान के साथ। शनिवार के दिन ही शनि साधना करना, और इसमें ध्यान रखें दोनों साधना इकट्ठी ना करें कि जैसे बहुत लोग होते हैं हनुमान चालीसा पढ़ी फिर शनि चालीसा पढ़ी, नहीं साहब, क्योंकि ये दोनों एंटी ग्रह हैं आपस में। तो जब भी अगर आपको दो चालीसा पढ़नी है या एक साथ हनुमान जी शनि की साधना करनी है तो बीच में थोड़ा रुक जाएं या बीच में कोई और पाठ आदि कर लिया करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। या सुबह शाम बांट लीजिएगा, एक समय हनुमान जी एक तरफ शनिदेव, ऐसे कर सकते हैं।
आप शनिवार के दिन, क्योंकि शनि का रंग काला और नीला होता है, शनिवार के दिन काला और नीले रंग का दान बढ़ा दें। जैसे ब्लैकबेरी दान कर सकते हैं, काली गुलाब जामुन दान कर सकते हैं, चाय पत्ती किसी को दे सकते हैं ऑन सैटरडे। शनिवार के दिन पीपल की साधना कर सकते हैं, कच्चा दूध, लौंग, काला तिल, गंगा जल, शुद्ध जल, चीनी शक्कर मिला करके पीपल देवता को सुबह सुबह शनिवार को ये जल चढ़ाएं। ओम शम शनिश्चराय नमः बोल करके पीपल देवता पर कच्चा सूत लपेटा जा सकता है शनिवार के दिन, और सरसों के तेल का दीप अर्पण करें। शनिवार के दिन शनि देव की जो पाँव होते हैं उनको हल्का हल्का सरसों का तेल लगाएं या चढ़ाएं, इससे बहुत शुभ फल की प्राप्ति होती है। शनि चालीसा पढ़ने से भी शुभ फल की प्राप्ति होती है। शनि स्तोत्र पढ़ने से भी शुभ फल की प्राप्ति होती है। ये हुआ आपके लग्नेश का उपाय। अब हम बताते हैं पंचमेश, वहाँ आपकी जो आती है मिथुन राशि आती है, स्वामी है बुध। तो दो चार महीने शनि का उपाय करना है हर शनिवार, दो चार महीने बुध का उपाय करना है। बुधवार के दिन आप गाय को हरा चारा दें, बुध चालीसा का पाठ करें, गणेश जी की साधना करें, गणेश जी को हरी हरी दुर्वा चढ़ाएं, हरे रंग का फल फूल कोई भी भगवान को अर्पण करें, या हरे रंग की कोई भी चीज़ आप दान कर सकते हैं। बहुत लोग मंत्र नहीं पढ़ते हैं, सभी लोग हिंदू धर्म को नहीं मानते हैं, अलग अलग धर्मों के भी कार्यक्रम सुनते हैं, तो आप बुधवार के दिन कोई भी हरे रंग का दान पुण्य कर सकते हैं। हरा रुमाल जेब में रख सकते हैं, हरे रंग की मिठाई या फल किसी को डोनेट कर सकते हैं। किन्नर की सेवा करना बुधवार के दिन बहुत फायदेमंद रहेगा, इससे आपको विशेष तरह का लाभ मिलेगा। या बहुत लोग देखो, अगर जेब सामर्थ्य है तो आप हरे रंग का वस्त्र किसी को सुंदर सा सिलवा करके दे सकते हैं, अनाथ आश्रम में किताबें दे सकते हैं, बच्चों की कॉपी पेंसिल दे सकते हैं, बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। अब हम बात करते हैं आपके भाग्येश शुक्र की। शुक्रवार के दिन श्वेत रंग का चंदन मस्तक पे लगा सकते हैं, शुक्र पर्वत पर लगा सकते हैं, और शिव साधना शुक्रवार के दिन करना बड़ा फलदायी मानी जाती है। शिव चालीसा, शिव जी को कच्चा दूध चढ़ाना, शिवलिंग के ऊपर दूध दही चढ़ाना बहुत अच्छा माना जाता है। देसी घी का पंचमुखी दीपक भगवान शिव को अर्पण करना, कपूर का दीप लगाना, कर्पूर गौरम करुणा अवतारम, बहुत अच्छा रहता है। दूसरी बात, शुक्रवार के दिन सफ़ेद कपड़े पहनिए, स्फटिक की माला धारण की जा सकती है। सफ़ेद रंग का कोई भी चीज़ लाइक दूध बांट सकते हैं, दही दे सकते हैं, आइसक्रीम दे सकते हैं, बर्फ़ दे सकते हैं, पानी दे सकते हैं, पानी भी सफ़ेद रंग में आता। तो कोई भी ऐसी चीज़ आप शुक्रवार के दिन दान करें। शुक्रवार के दिन चांदी का सिक्का जेब में रखने से भी अच्छा लाभ मिलता है, चांदी पहनने से अच्छा लाभ मिलता है। जो महिलाएं चांदी धारण नहीं करती, शुक्रवार के दिन पायजेब नुपुर ज़रूर पहनिएगा। पुरुष चांदी का कोई भी रिंग छल्ला पहन सकते हैं, अंगूठी पहन सकते हैं शुक्रवार के दिन मिडल फिंगर में, ये ध्यान रखें आप। डायमंड पहना जा सकता है, लेकिन रतन की तरफ ना ही जाए तो अच्छा है, क्योंकि महंगे बहुत होते हैं। कहने का भाव, जिन जातकों का कुंभ लगन है तो उनको अपने तीन ग्रह डेवलप कर लेने चाहिए। फिर बता देता हूं, शनि, शनिवार के दिन शनि साधना, बुधवार के दिन गणेश जी की साधना, या बुधवार का हरा रंग होता है, दान पुण्य हरे रंग का किया जाए। और शुक्रवार के दिन शुक्र साधना, शिव साधना, भगवान शिव की साधना या सफ़ेद रंग की चीज़ों का दान पुण्य किया जाए। तो जो भी आपको इनमें से उपाय अच्छा लगा हो आप ज़रूर करें, आपको बहुत बेटर रिजल्ट मिलेगा, अच्छा अनुभव होगा आपको आपके जीवन में, आपकी जन्म पत्रिका को बल मिलेगा और आपके जीवन के जो कार्य रुके पड़े हैं वो ईश्वर की कृपा से संपन्न होंगे। तो जब हम लोग आपकी जन्म पत्रियां देखते हैं तो वहाँ इसी तरह की तो कुछ चीज़ें हम देखते हैं और आपको बताते हैं आप ये उपाय करें, ऐसा करें, या आपका हाथ देखते हैं तो इस प्रकार के कुछ विशेष उपाय हम आपको देते हैं। तो दर्शकों, ये कुंभ लगन का मैंने आपको बताया। अब कुंभ लगन की तासीर कैसी होती है वो मैं आपको अपने आगामी एपिसोड में बताऊंगा। और साथ में हर महीने आप अपनी राशि के उपाय भी किया करें। वो हर महीने हम आपको यूट्यूब पर आपकी राशि के उपाय भी बताते रहते हैं, उन्हें भी सुनिएगा और करिएगा। और हाँ, देखो, मेरा प्रयास रहता है धार्मिक चीज़ों को बताना, अच्छी बातें बताना, तो प्लीज़ इन सब चीज़ों को आप यूट्यूब पर आप कार्यक्रम देखते हैं, शेयर भी किया करें ताकि कोई दुखी उपाय सुने और करे, उसको भी अच्छा लगे। मुझे ख्याल रहता है कि जितने भी दर्शक मुझे हर महीने सुनते हैं, प्रतिदिन सुनते हैं, ताकि मैं भी उनके लिए, आप सबके लिए नए नए उपाय बता सकूं, किसी भी तरीके से मैं कहीं आपके काम आ सकूं। तो दूसरों के काम आना कोई बुरी बात नहीं है, आप भी इन सब चीज़ों को शेयर किया करें। जी
सर, अपना समय देने के लिए और हमारे दर्शकों को इतने बेहतरीन उपाय बताने के लिए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
नमस्कार।
तो कुंभ लगन वाले जातकों को क्या उपाय अपनाने चाहिए ये आपने बहुत अच्छी तरीके से जान लिया है। इन उपायों को अपनाइएगा, जरूर आपको लाभ होगा। और वो लोग जो जीवन में तमाम समस्याओं का समाधान प्राप्त करना चाहते हैं और इसके लिए sharma ji का मार्गदर्शन प्राप्त करना चाहते हैं, व्यक्तिगत तौर पर उनसे मुलाकात करना चाहते हैं, संस्थान में कांटेक्ट कर सकते हैं और पर्सनल अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। ये वो जो कहीं दूर दराज रहते हैं, मुलाकात नहीं कर पा रहे किसी न किसी रीजन से, तो ऐसे में वो कॉल अपॉइंटमेंट ले लें। कांटेक्ट करने का समय रहेगा सुबह दस बजे से लेकर शाम के छह बजे के बीच में। यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलने की दीजिए इजाजत। नमस्कार।
ज़िंदगी के इस प्रवाह में तमाम लोग डिप्रेशन के इस हालात से गुजर रहे हैं। सफलता असफलता अपनी जगह की बात है, लेकिन पता नहीं किन कितने सारे लोगों को इन्होंने डिप्रेशन से उबारा है, नया मोटिवेशन दिया है काम का। इनका जो एक अनुभव था कि एक मेरी बातें इनसे लगातार कभी कभार हो जाया करती हैं। एक दिन मेरी बात हो रही थी, अचानक इन्होंने प्रश्न किया कि क्या आपके यहाँ कौवे आ रहे हैं? मैं बहुत तेज़ चौंका। करीब चार पाँच दिनों से कौवों का झुंड मेरे घर पे मंडरा रहा था। मैं यही सोचने परेशान था, ये शुभ है अशुभ है, क्या चीज़ है।
तुम इनसे, मैंने प्रश्न किया कि क्या मैंने आपको बताया कि मेरे घर में कौवे आ रहे हैं? कहने नहीं, मुझको दिखाई पड़ रहा है। तो कुछ तो अलौकिक है इनमें। दूसरा क्या है जो इनका उद्देश्य है, जब महाकुंभ में आए थे, मेरी इनसे वार्ता हुई, तो मैंने इनका उद्देश्य जानना चाहा कि किस उद्देश्य के लिए आप काम कर रहे हैं। तो जो उद्देश्य उन्होंने मुझको बताया, मैं मन से इनके उद्देश्य के साथ जुड़ गया। इनके साथ तो जुड़ा था ही, अब इनके उद्देश्य के साथ भी हूँ मैं।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।